नमस्कार मैं शुमोना मित्रो मित्रास से आज मेरे यूट्यूब चैनल में फिर और एक बार आप सब लोगों को स्वागत है आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी मुशिदवा सिल्क की उपर कुछ एक्स्वूसिब हैंड पेंटिंग डिजाइन मेरा पहला डिजाइन एक ग कोलर है यह ग्रीन कोलर की उपर है इसको मैं खोल के दिखाती हूं यह रहा इसका आचल यह रहा इसका आचल ऐसे जा रहे है आचल दिखिए इसका बॉडी का जो कुशन है डिजा रहा है वह ग्रीन एंड बॉडर में दो कलर को ब्लू शेट के उपर है एक बाटिक पेटरन का भी यह हम लोग लाइन्स देने के कोशिश किया है यह रहा इसका बॉडी का पॉर्शन एही सेम पॉर्शन आपको पूरा पल्लू में भी जा रहे है ऐसे पूरा पल्लू हो रहा है पल्लु की ऊपर बाद इसका ये रहा ब्लाउज अब देखरें कितना सुन्दर कम्बिनेशन है ब्रीन एंड ब्लू का में बाद में इसको मैंने को इनकी ऊपर दिखाऊंगे अब मेरा नेक्स्ट डिजाइन ये एक बेजेंटर रानी कलर का उपर है बहुत सुन्दर एक रानी टाइप का कलर है इसका ये रहा इसका आचल ऐसे मरश रहें मैं इसके बाद यह इसका बॉड़ी अपडेक आप डेके बॉड़ी में कैसे के लाक लागा एक ग्रेडिशन के बाद पुरा बोर्डरिस शोह आप पर योप्मी ये कम रहेगा यहीत पूरा शारी अब को एसे ज़ा पूरा शारी नीच में बौर्डर है बॉडी में ऐसे वार डिजमं हैं वसके बाद ये रहां उसका लो यह यह रहां ब्लॉफ वेजंटर कालर का उसके हाथ में भी ऐसे बॉर्डर में जैसे काम है वहीं काम हम लोग स्लिफ्ट में भी दिया है यह भी मैं आप लोगों को मैनिकुन में दिखाऊगी ही थाँ हुआादी एाँ यह भी मैं अज थर्ड डिजाइन यह एक रस्ट कालर के उपर मूरल पेंटिंग का डिजाइन है यह है इसका आचर यह है इसका आचर पूरा आचर में ऐसे मूरल का काम है समझ भी नहीं आ रहे है कि पूरा डिजाइन आप लोगों को मैं दिखा पाड़े हुए या नहीं बाद में इसलिए मैंने मैंने को इंके उपर भी दिखाऊंगे यह रहा इसका बॉड़ी पुछ बॉड़ी में ऐसे काम जाए यही डिजाइन जैसे नीचे में बॉड़र है बॉड़ी में इसका चोटा चोटा बूटी है यही डिजाइन पूरा शारी में है इसके साथ मैचिंग करके एक खरीन कालर का ब्लाउस यह जो मूराल पेंटिंग मैंने यूज किया है एक ट्रैडिशनल मूराल पेंटिंग उपर यह और भी अच्छा रहेगा आप मेरा फूर्थ शारी है यह बहुत सुंदर एक हैंड पेंटिंग है मेरा तो यह कलार कॉंबनेशन कुद के लिए बहुत पसंद है आप लोगों को भी मुझे लगड़े कि इस पसंद है यह देखिए यह रहा हो इसका आच्छा यह है इसका आच्छा बहुत सुंदर एक कलर की उपर है वाइलेट कलर टाइप का है वहीं डिजाइन्स आपका बौड़ी में भी है उसके बाद है नीचे में सेम डिजाइन्स जारहें और पर में पिरोजी टाइप का कलर हैं पूरा शारी ऐसे जारहें इसके साथ यह रहा इसका ब्लाव सेम फिरोजी कलर लाव यह मेरा फोर्ट शाड़ है अब मेरा फिप्थ शारी और आज की वीडियो के लिए यह मेरा लास्ट शारी भी Hindu है यह वाइप bubble है मैंने शारी बनाया है कि यह कोई भी एज में यह ल्माप सब्सक्राइब कुशल्च के ऊपर है यह ब्लाक Interview वाइट कॉमिनेशन बहुत सुन्दर एक कमिनेशन है देखिए यह रहा इसका आचल यह रहा आचल आचल के बाद यह है इसका बॉड़ी पूजिशन नीचे इसका बॉड़ा जा रहे है ब्लैक की उपर मल्टी कलर है फ्लावार में दो तीन कलर शेट भी है इसके पूरा शारी के ऐसे जा रहे है और इसका जो ब्लाउज है यह एक पिंक शेट के उपर है जो पिंक शेट हम लोग फ्लावार में यूज किया है वह ही पिंक फालर है यह मेरा आज के लिए लास्ट थाड़ है मैं खुद भी एक हैंड पेंटिंग शारी पैनी हुई हूं यह भी देखिए पिंक कलर के उपर है इसका डिजाइन आप सब लोग देख पार है ऐसे इसका डिजाइन है यह भी अगर आप लोग को पसंदे आ रहे हैं तो आप बोकस सकते हैं मैं अज पहले चाहरी दिखाया है अगर आप लोग वह सारी परशन्थ है तो आप लोग भूप कीजिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा वार्सप नमबर जा रहे है वार्सप में सिर्फ शारी का नमबर देकर आप लोग शारी बूप कीजिए मेरा रख़ीन है कि मेरा ये डिजाइन आप सब लोगों को बहुत पसंद आए। तो इसन कि अपनीत को पसंद आए तो जरू को लाइक कीजिए श्यार कीजिए और जरू सस्क्रेब कीजिए। झाल झाल झाल